Hello guys, welcome back Sunil Autocar. So आज हम लोग बात करने वाले हैं all new updated Mahindra Thar के बारे में। एंड ये देख रहे हैं आप थार का टॉप वेरिएंट। तो आज इसी को हम लोग डिटेल में कवर करेंगे एंड बात करेंगे इस कार के प्राइसिंग के बारे में, देन फीचर्स के बारे में। एंड अगर आप भी चाहते हैं भाई मस्कुलर सी कोई फोर सीटर में दमदार पावरफुल एसयूवी कार, जहाँ पे आप ऑफ रोडिंग से लेके हिल स्टेशन कहीं पे भी आप चले जाएँ तो आपकी गाड़ी एकदम परफॉर्मेंस एकदम तगड़ी दे, तो आपको मिलता है इस महिंद्रा थार का काफ़ी बड़ा सा साथ, जहाँ पे आपको फोर बाई फोर का ऑप्शन, इसी के साथ बढ़िया powerful two point two litre mHawk diesel engine and petrol का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है इस कार में। एंड प्राइस रेंज की बात कर ले तो तेरह लाख उनसठ हज़ार से इसका एक्स बेस वेरिएंट स्टार्ट हो जाता है, टॉप रेंज जाता है अठारह लाख तक ऑन रोड लखनऊ। तो ये तो इसकी प्राइसिंग वेरिएंट्स आपको दो मिलेंगे, ए एक्स ऑप्शनल, दूसरा एल एक्स। तो अभी चलते हैं सबसे पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल की तरफ, फिर चलेंगे इंटीरियर में, फिर बात करेंगे प्राइसिंग एंड फीचर्स के बारे में। तो उससे पहले अगर इसके की की बात करें तो न्यू लोगों के साथ आपको यहाँ पे की देखने को मिल जाएगी। And new updated Mahindra Thar है, इस तरह फ्लिप की जहाँ पे लॉक अनलॉक बजर के बटन भी आपको देखने को मिल जाते हैं। न्यू अपडेट भाई आपको मिलता है यहाँ पे नए वाले लोगों का, एंड एक आधा और आपको यहाँ पे चेंजेस मिलेगा जब आप इंटीरियर में चलेंगे तब उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। एंड ये आपका ग्रे कलर देख रहे हैं, ग्रे, ग्रे के अलावा उसमें black, red, aquamarine, rocky pink का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। एंड फ्रंट में यहाँ पे आते हैं तो ये भाई काफ़ी पुराने टाइम से चला रहा है महिंद्रा की जो आपको बैच मिल रहा है। यहाँ पे ग्रिल रहती है पूरी ब्लैक कलर की, ग्रिल वगैरह पूरी आप चेंज करा सकते हैं, जो रैंगलर वाला फील अगर आपको चाहिए तो मॉडिफिकेशन आप पे डिपेंड करता है किस तरह कराना है। एंड यहाँ पे हैलोजन बेस इसके हेडलाइट यूनिट, इसको भी आप मॉडिफाइड करा सकते हैं, प्रोजेक्टर्स एलईडी जो भी लगवाना चाहें। यहाँ पे आएंगे तो इंडिकेटर्स एंड डीआरएल देखने को मिल जाएंगे साइड में। नीचे की तरफ जो हम लोग बढ़ते हैं तो यहाँ पे फॉग लैम्प्स रहते हैं जो हैलोजन बेस रहेंगे। एंड ये भाई इसका फ्रंट मस्कुलर सा पूरा बम्पर, एंड बम्पर में यहाँ पे आते हैं तो थार की बड़ी बड़ी सी आपको यहाँ पे बैजिंग दी गई है। एंड इतना सॉलिड है ना, इस पर चढ़ भी जाएंगे ना तो कुछ भी होने वाला नहीं है। देन इस तरह पूरा आपको दिखेगा नीचे का इसका इंजन गार्ड वगैरह। एंड ये इसका पूरा फ्रंट सस्पेंशन का सेटअप। ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर ले तो 226 मिलीमीटर का आपको यहाँ पे बेहतरीन से इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आएंगे तो इसका डुअल वाइपर का पूरा प्लेसमेंट, और इधर से कुछ इस तरह आपको दिखेगी ये महिंद्रा थार। तो फोर सीटर का आपको इसमें सेटिंग अरेंजमेंट मिलता है। एंड हार्ड टॉप आप इसका देख रहे हैं, सॉफ्ट टॉप का भी ऑप्शन लेना चाहे तो आप ले सकते हैं, जहाँ पे आप इसकी छत वगैरह भी खोल सकते हैं। एंड इसी के साथ इधर से आते हैं थोड़ा सा। एंड वारंटी की बात कर ले तो भाई महिंद्रा आपको इसमें दो साल एक लाख किलोमीटर की वारंटी प्रोवाइड कराते हैं इस कार में। डायमेंशन वाइज भी देखा जाए पे काफ़ी तगड़ी से मिलती है। कंपटीशन तो भाई इसका होता है फोर्स गुरखा से, बट गुरखा और इसमें काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। डिफरेंट क्या है भाई, इंजन पावर एंड भाई रिलायबिलिटी की। बाकी यहाँ पे जब आते हैं तो अट्ठारह इंच इसके आपको यहाँ पे गन मेटल फिनिश में इसके अलॉय व्हील्स दिए गए हैं, जो देखने में काफ़ी मस्कुलर से लग रहे हैं। यहाँ पे न्यू वाला महिंद्रा का लोगो, सी एट के टायर्स। एंड आगे की तरफ आप देखेंगे ना तो फ्रंट में आपको यहाँ पे इसमें डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं, तो ये रहे इसके डिस्क ब्रेक्स, पीछे ड्रम ब्रेक्स मिलते हैं। और यहाँ पे क्लैडिंग रहती है काफ़ी बढ़िया सी मोटी सी, यहीं पे इंडिकेटर्स। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे भी थार की बैजिंग, थार की बैजिंग आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे भी थार की बैजिंग, ओ आर बी में रहेंगे इसके इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल हैंडल रहते हैं मैट ब्लैक फिनिश में। एंड ये देखिए भाई इसका पूरा डैशबोर्ड, यहाँ पे भी न्यू अपडेटेड महिंद्रा का लोगो। अंदर चलेंगे तो हम लोग इसको डिटेल में देखते हैं। फोर बाई फोर की बैजिंग जो काफ़ी बड़ा प्यारी सी लग रही है। रियर व्हील जहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक्स मिल रहे हैं, आगे की तरफ डिस्क ब्रेक्स दिए जाते हैं। एंड यहाँ पे भाई ना इनका जो ट्रैवल सस्पेंशन का गैप है ना काफ़ी अच्छा सा मिलता है, बिकॉज ऑफ रोडिंग व्हीकल है ये। एंड इधर से कुछ इस तरह पूरे आपको बढ़िया से यहाँ पे लुक्स मिल जाते हैं। हार्ड टॉप है, सॉफ्ट टॉप लेंगे तो ना तो पीछे से आप इसको देखेंगे थोड़ा सा वैसा रहता है पर्दे टाइप वाला।
और इधर से इस तरह कुछ आपको दिखती है महिंद्रा थार। डायमेंशन की बात कर ले तो उनतालीस सौ पचासी मिलीमीटर की इसकी लेंथ एंड अट्ठारह सौ पचपन एम एम की विड्थ एंड अट्ठारह सौ चवालीस एम एम की हाइट देखने को मिल जाती है इस कार की। व्हील बेस वही आपको इसमें मिलता है चौबीस सौ पचास मिलीमीटर का। ग्राउंड क्लियरेंस मैंने आपको बता ही दिया दो सौ छब्बीस मिलीमीटर का। तो आप बढ़िया से आप इसको कहीं भी कुदाई फंदाई कुछ होने वाला नहीं है। फ्यूल कैप यहाँ पे दिया गया है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको मिलती है फिफ्टी सेवन लीटर। खोलने के लिए भाई आपको अपनी की का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। यहाँ से डीजल एंड डीजल फ्लूइड वगैरह आपको यहाँ पे फिल कराना पड़ेगा। तो इसको कर देते हैं लॉक। तो इसमें कोई अंदर से ऑप्शन नहीं रहेगा इसका फ्यूल कैप खोलने का, का चाबी से अपनी खोलनी पड़ता है। बाकी भी चलते हैं इसके बैक प्रोफाइल की तरफ देखते हैं यहाँ पे क्या कुछ रहने वाला है। तो टॉप से हम लोग स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे दी गई इसकी high mount stop lamp and special thanks Narayan automobile Samosa report Lucknow, जिन्होंने वीडियो कॉल करने का मौका दिया। इनकी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पे डिफॉगर, ये इसका हार्ड टॉप, ये इसकी बढ़िया सी बैकलाइट्स, थार की इसी में बैजिंग, ये इंडिकेटर्स। और इधर आते हैं तो यहाँ पे हैंडल सारे ब्लैक फिनिश में यहाँ पे रहते हैं। एंड ये इसका मस्कुलर सा पूरा स्पेयर व्हील जो पांचवा भी आपको अलॉयज दिया जा रहा है। यहाँ पे नया वाला लोगो, सीट के टायर, टायर सेक्शन यहाँ पे देख सकते हैं दो सौ पचपन बटे पैंसठ आर अट्ठारह इंच इसके यहाँ पे रेडियल के टायर। नीचे की तरफ जब बढ़ेंगे तो यहाँ पे इसके रिफ्लेक्टर्स, दो यहाँ पे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं इसके बम्पर में। एंड रिवर्स पार्किंग कैमरे की कोई भी प्लेसमेंट नहीं रहेगी। इस तरह रियर वाला पूरा सस्पेंशन सेटअप, इस तरफ इसकी एग्जॉस्ट पाइप। तो यहाँ पे देख रहे हैं ना भाई, काफ़ी बढ़िया आपको गैप मिलता है। तो ऑफ रोडिंग कहीं भी पहाड़ों पे लेके जाते हैं, टूटी फूटी रोड कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती इसको चलाने में। तो अब चलते हैं कार के अंदर, अंदर आई मीन बूट स्पेस आपको दिखाते हैं। तो इस तरह पहले एक पार्ट में ये खुलेगा इसका, जब आप बूट खोलेंगे ना, दो पार्ट में यहाँ पे डिवाइड है ये। तो पहले नीचे वाला इस तरह, दूसरा एक ग्लास पैनल वाला पूरा यहाँ पे खुलता है। और ये भाई इसका बूट स्पेस। तो यहाँ पे क्या है, छोटा मोटा आप अपना सामान रख सकते हैं। बाकी अगर सीट फोल्ड कर देंगे तो समथिंग आपको 600 लीटर के आसपास बूट स्पेस देखने को मिल जाएगा। तो ये दोनों सीट फोल्ड भी हो जाती है, ज़्यादातर भाई दो ही लोग इसमें ट्रेवल करते हैं। बाकी इतना कुछ यहाँ पे स्पेस रहता है। तो छोटे वाले ट्रॉली बैग आ जाएंगे या झोले वगैरह कुछ भी अपना छोटा मोटा सामान रख पाएंगे। बिकॉज भाई ये कार बनाई गई एडवेंचर ऑफ रोडिंग के लिए, तो उस हिसाब से आपको ज़्यादा स्पेस देखने को नहीं मिलेगा इस महिंद्रा थार में। डैशबोर्ड का व्यू आप यहाँ पे देख ही सकते हैं इसका। तो अभी इसको कर देते हैं बंद, फिर चलेंगे हम लोग कार के इंटीरियर की तरफ। तो ओवरऑल यहाँ पे अगर देखा जाए ना, इसके जो एमहॉक डीजल इंजन की आपको परफॉर्मेंस मिलती है एंड फोर बाई फोर में जो इसके भाई जान है ना, एकदम तगड़ी सी। स्नो में जाइए, ऑफ रोडिंग करिए, कहीं पे भी आप इसको चलाइए, काफ़ी तगड़ी सी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है इस महिंद्रा थार की। ये पूरा ग्लास पैनल एरिया इसका। एंड अभी चलते हैं इसके फ्रंट में, और यहाँ पे एमहॉक की आपको बैजिंग मिलती है, बिकॉज एमहॉक का वन थर्टी बी एच पी वाला आपको यहाँ पे इसको डीजल इंजन ऑप्शन देखने को मिलेगा। पावर एंटीना वगैरह यहाँ पे दिया गया है। एंड ये देखिए भाई इसकी साइड प्रोफाइल। एंड अभी आप इसको देख रहे हैं कैमरे में, जब आप रियल लाइफ में देखने हैं तो इसके डायमेंशन एंड लुक्स भाई काफ़ी तगड़े से निकल के आते हैं। एंड ब्लैक कलर हो तो और ही गजब का लगता है। ये भी काफ़ी बढ़िया से आपको यूनिक कलर मिलता है ग्रे वाला। एंड रेड लेंगे ना तो वो एकदम और ही फायर जैसा लगेगा इस महिंद्रा थार में। तो ये था इसका कुछ साइड डायमेंशन वगैरह। एंड अभी हम लोग चलेंगे कार के इंटीरियर की तरफ, वहाँ पे देखें क्या कुछ दिया गया है। तो बोनट खोलने के लिए आपको यहाँ पे मिलता है, दोनों साइड से खोलेंगे तो खुल जाएगा।
हैंडल्स, रिमोट सेंटर लॉकिंग की आपको मिलेगी। और ये इसका पूरा डोर पैनल, यहाँ पे ओ आर बी एडजस्टमेंट के कंट्रोल्स, डोर ओपनर, यहाँ पे थार का बैच, यहाँ पे छोटी सी बोतल आप लगा सकते हैं, बड़ी वाली नहीं मिलेगी। डैशबोर्ड पूरा ब्लैकआउट यहाँ पे रहता है, रफ एंड टफ सॉलिड सा। यहाँ पे आएंगे तो आइडियल स्टार्ट स्टॉप वाला बटन, बाकी यहाँ पे सारे एम I D के आपको कंट्रोल्स दिए गए। ये आइडियल स्टार्ट स्टॉप का बटन, यहाँ पे एम I D वगैरह के सारे कंट्रोल्स, हेडलैम्प लेवलर। सीट्स तो भाई यहाँ पे आपको फैब्रिक की मिलने वाली, थोड़ा सा साइड में आपको यहाँ पे लेदर टच भी मिलता है। एंड यहाँ पे देखेंगे तो साइड में leather finish, height adjustment, seat recline दोनों ही आपको यहाँ पे इसमें ऑप्शंस मिल जाते हैं। नीचे यहाँ पैडल्स मैनुअल ट्रांसमिशन के, की को लगाते फिर बैठते कार के अंदर। एक डमी की मिलती है, दूसरी रिमोट सेंटर लॉकिंग की। And new updated Mahindra Thar तो आपको नया लोगो मिलेगा हर जगह। इसके अलावा आपको कुछ बटन इधर उधर किए गए हैं तो वो चेंजेस रहेंगे, बाकी सेम रहेगा सब कुछ। तो भाई भी बैठ चुके अंदर। ये रहा इसका इग्निशन जो रहता है पूरा यहाँ पे अनलॉक। थार की बैजिंग देख रहे हैं कितनी अच्छी सी आ रही है इग्निशन ऑन होते ही। एंड रेड कलर की लाइट्स मिलती हैं इसमें, जो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी प्यारी सी लग रही है। एंड इसके साथ आरपीएम मीटर, स्पीड मीटर सभी कुछ unlock. Four by four high four low का यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स हो जाएगी इसके एम I D screen में। और अब देखिए भाई इसका पूरा स्टीयरिंग व्हील, यहाँ पे न्यू वाला महिंद्रा का लोगो। इस साइड आते हैं तो यहाँ पे आपको क्रूज कंट्रोल्स मिल जाते हैं। लेफ्ट साइड बढ़ेंगे तो यहाँ पे इंफोटेनमेंट टेलीफोनिक के सारे कंट्रोल्स, और ये इसका सेंटर कंसोल। एंड यहाँ पे आएंगे तो ये सारे एम I D के कंट्रोल, तो यहाँ से आप इसमें ट्रिप, ये एवरेज, इसी के साथ माइलेज, रेंज, ओडोमीटर, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप वहाँ से चेक कर पाएंगे। इसमें फोर आई फोर और लो की सारी इन्फॉर्मेशन ये अभी देख सकते हैं किसमें आप चल रहे हैं, उसकी भी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें डिस्प्ले हो जाएगी। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम जैसे आपको पे सारे फीचर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे इस कार में। सेंटर कंसोल में आएंगे तो यहाँ पे सेवन इंचेस वाला भी इंफोटेनमेंट सिस्टम, यहाँ पे इसके सारे कंट्रोल्स, तो नेविगेशन एंड और काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इसमें आपको देखने को मिलती है। फोर स्पीकर ट्विटर का कॉम्बिनेशन, यहाँ पे T P M tyre pressure monitoring system जैसे फीचर्स यहाँ से आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पे सारी इसकी डिटेल, इसी के साथ रेंज, एवरेज, ये सारी इन्फॉर्मेशन भी आपको डिस्प्ले होगी। एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह भी आपको देखने को मिल जाता है इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम में। एंड देख रहे हैं इस तरह कुछ आपको यहाँ पे पूरा दिखेगा। स्पीड वगैरह भी आपको यहाँ पे इसमें डिस्प्ले होगी। तो एक तरह से प्रॉपर आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन मिल जाती है इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ। तो इस तरह कुछ पूरा इसका इंटरफेस रहता है। नीचे की तरफ थोड़ा सा बढ़ेंगे तो इसके सारे यहाँ पे कंट्रोल्स, कॉल्स वगैरह, वॉल्यूम वगैरह के, और ये इसके एसी वेंट्स। नीचे आएंगे तो मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स, एंड यहाँ पे काफ़ी सारे कंट्रोल्स, एयरबैग्स ऑन ऑफ करने के, seat belt warning, hazard light, यहाँ पे traction control, hill descent control, lock unlock के buttons, traction control, hill descent controls का पहले स्विचेस आपको राइट साइड मिलते थे। यूएसबी एंड ऑक्सो पोर्ट, यहाँ पे बारह वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, फोर हाई वाला आपको यहाँ पे लीवर देगा। एंड ये इसका मैनुअल ट्रांसमिशन, छोटा वाला फोर बाई फोर वाला है, दूसरा मैनुअल वाला। यहाँ पे दोनों पावर विंडो के कंट्रोल्स, दो ग्लास होल्डर्स, ये इसकी हैंड ब्रेक। इधर आएंगे तो ये बढ़िया सा हैंडल पकड़ के बैठी जब भी ऑफ रोडिंग वगैरह करने निकलते हैं। यहाँ पे ना मात्र स्पेस आपको मिलेगा अगला बॉक्स में, किधर एयरबैग, दूसरा यहाँ पे स्टैंडर्ड फीचर है डुअल एयरबैग का। ऊपर की तरफ आते हैं तो यहाँ पे एडजस्टेबल इसका I R V M, इधर सनवाइजर में वह मिलता है वैनिटी मिरर, इधर कुछ भी नहीं रहेगा।
एंड ऊपर यहाँ पे ये पूरा हार्ड टॉप है, कुछ इस तरह रहता है ये। यहाँ पे इसकी लाइट्स थोड़ा काफ़ी बढ़िया है वाइट वाला। दो ट्विटर दो स्पीकर्स यहाँ पे दिए गए, दो आगे स्पीकर्स मिलते हैं आपको। इधर हैंडल इसका, यहाँ पे भी थार की बैजिंग, बैजिंग भाई आपको काफ़ी ज़्यादा भर भर के मिलेगी इस थार में। पीछे एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह भी पीछे चलेंगे तब उसके बारे में बात करेंगे। तो डैशबोर्ड आपने देख लिया, एकदम बढ़िया सा सॉलिड रफ एंड टफ पूरा ब्लैक कलर के यहाँ पे बनाया जाता है। तो देखने में तो काफ़ी अच्छा सा लग रहा है इसका पूरा डैशबोर्ड। तो अभी भाई तो हो चुका पूरा कवर अंदर से। अब हम लोग चलेंगे कार के बाहर, फिर बात करेंगे इसके pricing, features and engine spec के बारे में। तो सबसे पहले की को निकालते हैं। अपडेट के नाम पे आपको न्यू वाला महिंद्रा का लोगो मिलेगा। दूसरा यहाँ पे जो traction control and hill descent control के स्विचेस थे ना, पहले एम I D control के जो आपको यहाँ पे स्विचेस दिए गए वहीं पे मिलता था, बट अभी उनको यहाँ पे सेंटर कंसोल में कर दिया गया है। इंजन स्पेक की बात करें तो इसका देख रहे हैं two point two litre mHawk four cylinder diesel engine option, जिसमें आपको एक सौ तीस बी एच पी की पावर, तीन सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग पंद्रह किलोमीटर का माइलेज देखने को मिल जाता है इस कार में। यहाँ पे आएंगे तो पावर एंटीना इसका, एंड इधर से आपको जाना पड़ेगा इसके सेकंड वाली रो पे, उसके लिए कोई भी डोर नहीं दी गई अलग से। एंड इसको यहाँ से आप करेंगे फोल्ड इस तरह, तो ये इस तरह आगे कुछ हो जाती है। एंड इसके बाद आपको थोड़ा सा स्लाइड करना है, उसको इतना कुछ स्पेस रहेगा। तो हमारे जैसे भाई यहाँ पे स्लिम ट्रिम लोग आराम से पीछे चले जाएंगे, हेल्दी पर्सन के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। डैशबोर्ड का यहाँ पे पूरा व्यू पूरा एकदम रफ एंड टफ सॉलिड यहाँ पे पूरा आपको व्यू दिखेगा इसका। नीचे आते हैं तो यहाँ पे दो ग्लास होल्डर्स मिलते हैं। रियर एसी वेंट्स का कोई भी ऑप्शन नहीं, बिकॉज इतनी लेंथ ही नहीं हुई कार की। एंड यहाँ पे आएंगे तो लेग रूम थाइस बोर्ड आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कुछ इतना रहता है। कंफर्टेबल की तो वैसे भी कार नहीं बनाई गई भाई, बनाई गई ऑफ रोडिंग के लिए। बाकी यहाँ पे आते हैं तो हैंडल की जगह ये सब दिया गया है। यहाँ पे स्पीकर्स, ट्विटर्स, ऊपर लाइट्स, ये देख रहे हैं ना, ये रॉड का भी काफ़ी अच्छी से लगती है। एडजस्टेबल इसके हेडरेस्ट, यहाँ पे इस तरह देखिएगा पीछे का नज़ारा, यहाँ पे सीट बेल्ट्स, इधर यहाँ पे मॉडिफिकेशन में आप कुछ भी आर्मरेस्ट वगैरह भी लगवा सकते हैं। अभी क्या है पूरा स्टॉक यहाँ पे खड़ी हुई है। एंड मॉडिफिकेशन तो भाई गजब गजब की होती है, तो आप अपने को अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जितना पैसा लगाएंगे उस हिसाब से। सेम वही प्रोसेस रहेगा निकलने के लिए, जैसे भाई अंदर आए थे थोड़ा सा इसको आगे आप फोल्ड करेंगे एंड स्लाइड कर देंगे, देन इसके बाद आप इस कार से बाहर निकल पाएंगे। तो भाई अब आ चुके हैं कार के बाहर एंड सीट को सेम उसी तरह हम लोग कर देते हैं। एंड अगर आप इसमें पेट्रोल का ऑप्शन लेना चाहें तो उसका भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपको 2000 सीसी का एम पेट्रोल इंजन ऑप्शन दिया जाएगा। 150 बीएचपी की पावर, 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क, समथिंग 10 से 12 किलोमीटर का माइलेज देखने को मिल जाता है पेट्रोल इंजन में। एंड प्राइसिंग की बात कर ले इस एल एक्स डीजल टॉप वेरिएंट की, तो आपको पड़ता है चौदह लाख छियासी हज़ार एक्स शोरूम एंड सत्रह लाख पचास हज़ार के आसपास जाएगा ऑन रोड लखनऊ। यहीं यहीं पे अगर आप इसका पेट्रोल लेंगे तो समथिंग जाता है सोलह लाख सत्तर हज़ार के आसपास ऑन रोड लखनऊ इसका L X petrol variant. And safety features में आपको इसमें A B S with E B D, dual airbag, reverse parking sensors, tyre pressure monitoring system, brake assist, seat belt warning, traction control, speed alert system and E S P, hill descent control से काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाएंगे इस कार में। सो ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो अगर पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं Sunil फिर मिलता हूँ आपको अगली बेहतरीन वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।